प्रणाम दोस्तों, हमारे channel stories and facts Hindi में आपका स्वागत है। मैं आशा करती हूँ कि आप और आपका परिवार सभी अच्छे होंगे। शुरू करने से पहले मैं आपसे निवेदन करना चाहूँगी कि आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। कृपया कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप किस जगह और देश से हैं, कमेंट करके ज़रूर बताएं। हस्तिनापुर का इतिहास बहुत पुराना रहा है। हस्तिनापुर को कौरवों की राजधानी के रूप में भी जाना जाता है। इसके साथ ही हस्तिनापुर महाभारत जैसे बड़े संग्राम का मुख्य केंद्र भी रह चुका है। वैसे तो हस्तिनापुर में बहुत सी ऐसी जगह है जो आकर्षण का केंद्र रहती है, लेकिन मुख्य रूप से दिगंबर जैन बड़ा मंदिर, पांडव मंदिर, जम्बूद्वीप जैन तीर्थ, कैलाश पर्वत मुख्य आकर्षण के केंद्र है। प्राचीन ग्रंथों और इतिहास में इस बात का वर्णन किया गया है कि यह मंदिर उस युग से काफ़ी प्रचलित में है, क्योंकि माना जाता है कि पांडव इन मंदिरों में भगवान शिव की पूजा किया करते थे। साथ ही बताया जाता है कि इन मंदिरों के पास पांडवों के कुछ मुख्य स्थान भी हुआ करते थे जो भूकंप आने की वजह से नष्ट हो चुके हैं। इन मंदिरों का इतिहास कुछ अनोखा दिखाई पड़ता है, जिस वजह से यहाँ पर हर साल लाखों की तादाद में सैलानी इन मंदिरों में दर्शन करने के लिए आते हैं। दोस्तों, आज की इस पोस्ट में हम आपको हस्तिनापुर के इन प्रमुख मंदिरों के बारे में जानकारी देंगे। साथ ही आपको यह भी जानने को मिलेगा कि इनके संस्थापक कौन हैं और इनका क्या इतिहास रहा है। श्री दिगंबर जैन प्राचीन बड़ा मंदिर। इस मंदिर की स्थापना 1174 में हुई थी और इसके संस्थापक देवपाल सोनी हैं। इस संस्था की देखरेख की जिम्मेदारी श्री दिगंबर जैन तीर्थ क्षेत्र कमेटी के पास है। इस मंदिर में धर्मार्थ सेवाओं से लेकर बुनियादी सेवाएं मौजूद है। दिगंबर जैन प्राचीन बड़ा मंदिर के परिसर के एक कमरे में देवी अंबिका की एक कलात्मक प्राचीन मूर्ति भी स्थापित है। भगवान नेमिनाथ की मूर्ति देवी अंबिका के सिर पर विराजमान है। माना जाता है कि यह प्राचीन मूर्ति एक नहर की खुदाई के दौरान मिली थी। यह हस्तिनापुर का सबसे पुराना मंदिर माना जाता है। श्री शांतिनाथ जी, श्री कुंथुनाथ जी और श्री अरहनाथ जी के जन्म कल्याणक स्थान पर यह मंदिर स्थापित है। इस मंदिर में भगवान शांतिनाथ की पाँच ग्यारह ऊंची खड़ी मूर्ति स्थापित की गई है। केंद्र में भगवान पार्श्वनाथ की दो फीट ऊंची काले पत्थर से बनी आकर्षक मूर्ति स्थापित है। दाईं ओर भगवान महावीर की सात फीट ऊंची सफेद रंग की भव्य मूर्ति है। द्रौपदी घाट मंदिर। द्रौपदी घाट मंदिर की स्थापना के बारे में अभी तक कोई भी ऐतिहासिक विवरण नहीं देखने को मिला है, लेकिन इसको लेकर एक पौराणिक कथा प्रचलित है। कहा जाता है कि एक बार रानी द्रौपदी स्नान करने के लिए नदी में जाती है। उसे कुछ ही दूरी पर ऋषि दुर्वासा भी स्नान कर रहे होते हैं, लेकिन स्नान करते हुए ऋषि दुर्वासा का वस्त्र नदी में प्रवाहित हो जाता है।
जिस वजह से वो नदी से बाहर नहीं निकल सकते थे। लेकिन द्रौपदी ने अपनी समझदारी के बल पर ऋषि दुर्वासा को अपनी साड़ी फाड़ कर दी थी। तब ऋषि उनसे प्रसन्न होकर उनको वरदान देते हैं कि भविष्य में कभी भी उनकी लज्जा पर कोई भी आंच नहीं आएगी। जब कौरवों द्वारा द्रौपदी का चीर हरण किया जाता है, उस समय भगवान श्री कृष्ण द्रौपदी की लज्जा की रक्षा करते हैं। तभी से इस स्थान को काफ़ी महत्व दिया गया और इस स्थान को महाभारत काल से जोड़कर देखा गया। यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण के साथ ही द्रौपदी का भी एक छोटा सा मंदिर स्थापित किया गया। कैलाश पर्वत रचना। यह मंदिर भी पहले जैन तीर्थंकर भगवान आदिनाथ को समर्पित है। कैलाश पर्वत रचना सबसे प्राचीन बड़ा जैन मंदिर का ही एक्सटेंशन है। मंदिर में ऊपर जाने के लिए जीनाले की चार सीढ़ियों को पार करना पड़ता है। मंदिर के मध्य में 11.25 फीट पद्मासन श्री 1008 भगवान आदिनाथ जी की मूर्ति स्थापित की गई है, जो मंदिरों की चार परतों से पूरी तरह घिरी हुई है। बहत्तर जिनाले श्री त्रिकाल चौबीसी का प्रतिनिधित्व करते हैं, जिन्हें काल कहा जाता है। इस मंदिर के मुख्य आकर्षण का केंद्र इरावत हाथी की सवारी, कोलंबस ट्रेन, पारणा मंदिर है। मंदिर में दर्शन करने का समय सुबह छह बजे बजे से लेकर नौ बजे बजे के बीच का है। मंदिर की स्थापना 22 अप्रैल 2006 में हुई थी। मंदिर के संस्थापक श्री दिगंबर जैन तीर्थ क्षेत्र कमेटी है तथा इसका उद्घाटन श्री 105 ड्रांती माताजी के द्वारा किया गया। करण घाट मंदिर। करण घाट मंदिर से जुड़ा पौराणिक इतिहास यह बताता है कि यह मंदिर महाभारत काल से स्थापित है और यह मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। इसके पीछे का कारण यह है कि इस मंदिर के भूगर्भ में एक शिवलिंग स्थापित है। पंडितों की माने तो इसी शिवलिंग को दानवीर कर्ण के द्वारा दान किया गया था। मंदिर का रंग गहरा और गुलाबी है, लेकिन यह बहुत सारी कहानियों और इतिहास को समेटे हुए हैं। कुछ इतिहासकारों के द्वारा बताया जाता है कि इस स्थान पर दानवीर कर्ण 50 किलो सोना हर रोज दान किया करते थे, लेकिन वर्तमान समय में गंगा नदी इस पवित्र स्थान से लगभग 7 से 8 किलोमीटर दूरी पर स्थित है, जिस वजह से उस गंगा को बूढ़ी गंगा का नाम लिया गया है। श्री अष्टापद तीर्थ। श्री अष्टापद तीर्थ की स्थापना श्री हस्तिनापुर जैन श्वेतांबर तीर्थ ट्रस्ट के द्वारा 31 जनवरी 1996 में की गई थी और इस मंदिर का उद्घाटन आचार्य भगवंत श्रीमद विजय इंद्रदित्रा सुरेश्वर के द्वारा की गई। यह अष्टापद तीर्थ भगवान आदित्यनाथ जी को समर्पित है। श्री अष्टापद तीर्थ, जिसकी हाइट एक फीट ऊंची है। इसमें चारों दिशाओं में भगवान ऋषभदेव जी की मूर्ति स्थापित है और प्रार्थना कक्ष से जुड़े चार द्वार हैं। जिनालय जो सबसे ऊंचाई पर स्थित है उस पर सिर्फ पाँच मिनट तक रुकने की इजाज़त है। अष्टपद कहने के पीछे का कारण इसकी आठ अलग अलग पर्वत श्रृंखला गौरीशंकर, कैलाश, बद्रीनाथ, नंदा, द्रोणगिरी, नारायण, नर और त्रिशूली है और निर्वाणकांड के अनुसार इसे आदिश्वर स्वामी के नाम से भी जाना जाता है। कैलाश भारत चक्रवर्ती जिन्होंने 24 तीर्थकर मंदिरों का निर्माण करवाया था, इन्हीं के नाम पर देश का नाम भारत पड़ा। मंदिर कमेटी ने अष्टापद तीर्थ के दर्शन करने के लिए एक समय निर्धारित किया गया है, उसी समय अंतराल में आप इस मंदिर में दर्शन कर सकते हैं। तो इस गर्मियों में दर्शन करने का समय सुबह सात बजे से बारह बजे के बीच और शाम को दो बजे बजे से लेकर छः बजे बजे के बीच है। वही बात करें सर्दियों में तो इसका दर्शन का समय सुबह आठ बजे से लेकर बारह बजे बजे तक तथा शाम को दो बजे बजे से लेकर पाँच बजे बजे तक निर्धारित किया गया है। जम्बूद्वीप तीर्थ। जम्बूद्वीप तीर्थ को द्वीप की श्रेणी में रखा गया है जो हस्तिनापुर में स्थित है। कुछ प्रमुख इतिहासकारों के द्वारा बताया जाता है कि जैन साध्वी पूज्य अर्यिका रत्न ज्ञानती माताजी ने 1965 से पहले इसको अपने स्वप्न में देखा था। इनके स्वप्न को जब सही माना गया जब 2000 साल पुराना शिलालेख खुदाई के दौरान मिला। बताया जाता है कि जैन तीर्थंकर भगवान ऋषभदेव के द्वारा भी इसी तरह का सपना देखा गया था। इस द्वीप का संरचनात्मक विवरण मिले हुए शिलालेख के आधार पर तैयार किया गया है। इसकी संरचनात्मक कलाकृति हस्तिनापुर के सुधा त्रिलोक संस्थान के द्वारा पूरी की गई है। पांडेश्वर महादेव मंदिर। पांडेश्वर महादेव मंदिर का इतिहास 5000 सालों से भी अधिक रहा है। इसका उल्लेख पुराणों में देखने को मिलता है। कुछ इतिहासकारों का मानना है कि भगवान श्री कृष्ण के आदेश के बाद पांडवों ने इस मंदिर में शिवलिंग की स्थापना की थी। यह तब की घटना है जब पांडवों को वनवास मिला था। इस मंदिर को बनाने के लिए पूर्ण रूप से पत्थरों का प्रयोग किया गया है और यह मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। इस मंदिर को पड़ीला महादेव मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। देश ही नहीं बल्कि विदेशों तक यह मंदिर काफ़ी प्रचलित है। हर साल फागुन मास के अंदर भगवान शिव का बहुत बड़ा मेला यहाँ पर आयोजित किया जाता है, जिसमें काफ़ी मात्रा में श्रद्धालु एकत्रित होते हैं। मंदिर परिसर के अंदर एक बहुत बड़ा वृक्ष है। बताया जाता है कि यह वृक्ष भीम के द्वारा लगाया गया था। यहाँ पर श्रद्धालु दीपक जलाकर अपनी मनोकामनाएं मांगते हैं। यह मंदिर एक छोटी पहाड़ी के चोटी में काली माता की मूर्ति के नीचे स्थापित है। यदि आपको आज का यह वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे अपने दोस्तों के साथ और सोशल मीडिया साइट पर ज़रूर शेयर करें। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक भी करें। और प्लीज़ हमें बताएं कि आप किस शहर और देश से हैं, कमेंट करके ज़रूर बताएं।